भोजपुरी इंडस्ट्री में विलन हो तो संजय पांडे जैसा। जी हाँ, जब पर्दे पर आ जाए तो हीरो और हीरोइन का जीना दुश्वार कर दे, हीरो और हीरोइन के लिए सरदर्द बन जाए, मुसीबत ऐसी कि राहु केतु की तरह कुंडली मारकर आपकी कुंडली में बैठ जाए। जी हाँ, कुछ ऐसा ही कैरेक्टर निभाते हैं संजय पांडे भोजपुरिया फिल्मी पर्दे पर। लेकिन क्या आपको पता है, जितना ही रियल लाइफ में संजय पांडे हीरो हीरोइन के सरदर्द बने हुए होते हैं, लेकिन रियल लाइफ की अगर आप बात करेंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। रियल लाइफ में संजय पांडे भोजपुरी के तमाम एक्टरों के जो कि हीरो है, सुपरस्टार है, उनके चहेते हैं। जैसे कि दिनेश लाल यादव निरहुआ की फिल्म तो उनके बगैर पूरी नहीं होती है, वही हाल खेसारी लाल यादव का भी है। लेकिन पवन सिंह की बात करें तो पवन सिंह और संजय पांडे का रिश्ता थोड़ा खट्टा मीठा है, लेकिन ये खट्टा मीठा रिश्ता नोक झोंक वाला तो है ही, साथ ही आपको इस रिश्ते में बहुत सारा प्यार दिखेगा। हाँ, संजय पांडे ने हाल ही में बनारस में एक फिल्म की शूटिंग कर रहे थे और इस दौरान बनारस में ही आप सभी जानते हैं कि हर हर गंगे की शूटिंग करते वक्त पवन सिंह आपको देखे जा सकते हैं। इन दिनों उनका डेरा बनारस में ही जमा हुआ है। तो ऐसे में संजय पांडे ने पवन सिंह से मिलना मुनासिब समझा और जाकर उन्होंने उनसे मुलाकात की। तब यहाँ संजय पांडे ने ये कहा कि लगभग दो साल में एक फिल्म में तो हम साथ में कर लेते हैं। ये सब कुछ उन्होंने पवन सिंह से कहा और इस बार तो ये आंकड़ा तीन साल का हो गया, यानी कि तीन साल हो गए और हमारे साथ में कोई फिल्में नहीं आई। तब इस पर पवन सिंह ने ये कहा कि आप काफ़ी बिजी रहते हैं, आपके डायरी में तो डेट ही नहीं है। तो इस तरह से बातें हुई हैं। काफ़ी लंबे समय बाद ये दोनों एक्टर मिले हैं और इन सब चीज़ों को संजय पांडे ने अपने सोशल मीडिया साइट पर लोगों को ये बताया कि किस तरह से भले ही वो पवन सिंह के साथ फिल्में कम करते हैं, लेकिन जब वो मिलते हैं तो वो याराना उनका है, वो दोस्ताना भी उनका है। और साथ ही साथ संजय पांडे को पवन सिंह के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि ये काफ़ी लंबे अंतराल बाद इनका मिलना हुआ था। तो क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।